तो हेलो ट्रेडर्स, आपका फिर से स्वागत है हमारा न्यू वीडियो पे। इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं और ये वीडियो अगर आप कंप्लीट देख लेते हो तो एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा आप अपना मार्केट में बढ़ा सकते हो। मैं आपको अगर बताऊं तो कहीं ना कहीं आप इस मार्केट में एक्यूरेसी अपना 90% प्लस कर सकते हो अगर आप इस वीडियो को पूरा फॉलो कर लेते हो तो। हम लोग इसमें बात क्या करने वाले हैं, हम लोग इसमें कहीं ना कहीं camarilla को CPR के साथ कंबाइन करके देखने वाले हैं और camarilla को इंडिविजुअली भी यूज़ करके देखने वाले हैं। और मैं आपको कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ, मैं आपको वो चीज़ बताने वाला हूँ जो मैं यूज़ करता हूँ, मेरे Premium मेंबर्स यूज़ करते हैं। साथ ही साथ मैं आपको टिप्स देने वाला हूँ कि हम लोग स्ट्रॉन्ग camarilla और CPR को कैसे कंबाइन करके यूज़ करेंगे, इसलिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे चार्ट पे आ चुके हो। चार्ट पे आने के बाद आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, CPR और मूविंग एवरेज यहाँ पे लगा हुआ। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं सेटिंग पे चलता हूँ। सेटिंग पे जाने के बाद सबसे पहले मैं मूविंग एवरेज यहाँ से हटा दूंगा। मूविंग एवरेज हटाने के बाद यहाँ से मैं CPR का भी सेटिंग हटा दिया, यहाँ पे मैं camarilla लगा दिया। अब जब मैं यहाँ पे camarilla लगा लेता हूँ तो मेरे पास 4 लेवल आ रहा है, बट आप जब camarilla लगाओगे तो आपके पास 4 लेवल नहीं, आपके पास कहीं ना कहीं 6 से 7 लेवल आएंगे। ऊपर का भी 2-3 रेसिस्टेंस आएगा, नीचे का भी 2-3 सपोर्ट आएगा। बट यहाँ पे मैं जो यूज़ करता हूँ वही आप लोगों को बता रहा हूँ कि मैं यहाँ पे जो यूज़ करता हूँ वो कहीं ना कहीं यहाँ पे मैं क्या किया हूँ, लेवल को थोड़ा कम कर दिया हूँ। रीज़न क्या है कि जो इंपॉर्टेंट होता है उसी को मैं चार्ट पे रखता हूँ, बाकी को मैं कहीं ना कहीं हटा देता हूँ। अब जब हमारे पास 4 लेवल है, ये कौन-कौन से लेवल है? सबसे जो ऊपर का लेवल होगा वो हमारा होगा H4, या फिर आप इसको बोल सकते हो क्या, I4, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो रेसिस्टेंस 4। और उसके नीचे का जो लेवल होता है हमारा होता है H3, या फिर आप बोल सकते हो रेसिस्टेंस 3। नीचे का जो लेवल होता है वो होता है L3, या फिर आप बोल सकते हो सपोर्ट 3। और उसके नीचे का जो लेवल होता है L4, और उसको हम लोग बोलते हैं सपोर्ट 4। आपके पास 4 लेवल ये चार्ट पे आ चुका है। अब बात ये आता है कि जब CPR था ही तो हम लोग इसको क्यों ऐड किए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। तो हम लोग इसको ऐड इसलिए किए क्योंकि हम लोग अपना एक्यूरेसी और इंक्रीज़ कर सकते हैं। कैसे इंक्रीज़ होगा, हम लोग कौन सा टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे, वो भी मैं यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। इस चीज़ को आप कोई भी टाइम फ्रेम पे यूज़ कर सकते हो। camarilla को CPR को कंबाइन करके आप यहाँ पे 1 आवर में यूज़ करो, 1 डे टाइम फ्रेम में यूज़ करो, 1 वीक में यूज़ करो, या फिर 15 मिनट में करो, या 5 मिनट में करो, हर जगह काम करेगा और एक्यूरेसी इसका बहुत अच्छा देने वाला है आपको। अब क्वेश्चन ये आता है कि जब हम लोग हर जगह पे यूज़ करने वाले हैं तो हम लोग सही से कैसे यूज़ करना चाहते हैं। आपको तो हज़ारों वीडियो मिल जाएंगे camarilla के ऊपर, CPR के ऊपर, बट मैं जो बताऊंगा वो आपको नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि सब लोग इंडिविजुअली बात करते हैं, मैं कॉम्बाइन करके बात करता हूँ और वो जब इंपॉर्टेंट रहता है उसी के ऊपर बात करता हूँ, वही आप लोगों को सिखाता हूँ, समझाता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो यहाँ पे camarilla H4 है और यहाँ पे camarilla, सॉरी L4 है। तो ये दोनों काम क्या होता है, अगर मैं यहाँ से कॉम्बाइन करके आपको बताऊँ कि ये जो 4 का आपको लेवल दिख रहा है, ठीक है, L4 और H4, ये दोनों काम होता है ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन। और साथ ही साथ आप यहाँ पे देख रहे हो H3 और L3, ये दोनों काम क्या होता है, रिवर्सल।
अब आपको थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा कि हम लोग क्यों इस टॉपिक को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, क्योंकि हमारे पास रिवर्सल पॉइंट भी है, हमारे पास मार्केट में ट्रेंडिंग पॉइंट भी है कि कहाँ से हम लोग मार्केट में ट्रेंड पे बैठ सकते हैं और कहाँ पे हम लोग मार्केट में रिवर्सल ट्रेंड पे बैठ सकते हैं। जब आपके पास सारा लेवल आ गया है, ठीक है, आपके पास यहाँ पे सारा लेवल आ चुका है कि मैं कहाँ से ब्रेकआउट ट्रेड करूँगा, मैं कहाँ से ब्रेकडाउन ट्रेड करूँगा, कहाँ से रिवर्सल ट्रेड करूँगा, तो आपका यहाँ पे क्वेश्चन ही आना चाहिए, तो यहाँ पे मैं सीपीआर को यूज़ क्यों करूँ? जब मेरे पास सारा लेवल तो सीपीआर को यूज़ मैं क्यों करूँगा? सीपीआर को यूज़ हम लोग इसीलिए करेंगे, जैसे हम लोग सीपीआर के साथ मूविंग एवरेज को यूज़ करते थे, वैसे ही अगर हम लोग यहाँ पे इसको यूज़ करेंगे तो कहीं ना कहीं एक्यूरेसी का बहुत अच्छा इंक्रीज होने वाला है। मैं आपको कुछ बैक टेस्ट करके भी दिखाऊंगा, वीडियो में लास्ट तक बने रहे। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को आप लोग लाइक करते चलो, कमेंट कर देना आप लोगों को वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते चलें। अब अगर यहाँ पे देखोगे तो मैं क्या करता था सीपीआर में, मैं तीन लेवल को इंपॉर्टेंस देता था। जैसे आप लोगों को पता है, ऊपर का लेवल था मेरा previous day high and R one, नीचे का लेवल मेरा था previous day low and S one, और यहाँ पे था सीपीआर। अब बात क्या आता है, अगर मार्केट में सीपीआर और कॉम्बिनेशन आप देखना, मैं यहाँ पे मैच कर रहा हूँ, आप लोग ध्यान से समझते रहना। अगर previous day high R one के पास अगर आपका क्या है, अगर आपका एच फोर है, previous day high R one उसी के आसपास, आसपास का मतलब क्या हुआ, या तो ये previous day high R one है, इसी के अंदर आपको एच फोर का लेवल मिल जाए, या फिर previous day high R one आपका है, यहाँ पे एच फोर मिले या फिर यहाँ पे एच फोर मिले, मतलब थोड़ा आसपास होना चाहिए, ज़्यादा फर्क नहीं होना चाहिए। आपको ब्रेकआउट जो ट्रेड मिलेगा ना बहुत स्ट्रॉन्ग मिलेगा, मतलब इस ट्रेड को आप होल्ड कर सकते हो। और अगर आप हीरो जीरो का बात करो या फिर मार्केट में ट्रेंडिंग का बात करो, अगर आप इन दी मनी बाई करते हो कहीं ना कहीं डेढ़ सौ रुपये पे, तो ये आपको पाँच सौ छः सौ होते हुए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आपको उसी दिन पाँच सौ छः सौ तक मिल जाएगा और आप इसको होल्ड भी कर सकते हो। सेम चीज़ मैं आपको चार्ट में भी दिखाऊंगा। अब सेकंड चीज़, जब हमारे पास नीचे का लेवल है प्रीवियस टू एस वन, अगर वहाँ पे एल फोर का लेवल आ जाता है, ठीक है, एल फोर का लेवल आता है, तो वो हमारा स्ट्रॉन्ग ब्रेकडाउन का काम करेगा। मतलब कि अगर कोई भी रेड कैंडल यहाँ पे बनता है, इसके नीचे अगर हम लोग ट्रेड प्लान करेंगे तो बहुत बड़ा ट्रेड हम लोग मार्केट से पकड़ सकते हैं। और मैं आपको ये हायर टाइम फ्रेम पे दिखा दूंगा और लोअर टाइम फ्रेम पे भी आपको दिखा दूंगा कैसे ये काम करता है, ठीक है। अब हमारे पास कौन सा लेवल बच गया, H three and L three. Same condition आप यहाँ पे देखो, अगर हमारा एल थ्री अगर सी पी आर के पास मिल जाता है, ठीक है, एल थ्री और सी पी आर के पास अगर कॉम्बिनेशन का अगर आपको लेवल मिलता है तो ये कहीं ना कहीं आपको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर सकता है। और ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा तो ये मार्केट को ट्रेंड कर सकता है। किधर ट्रेंड करेगा, एल थ्री का काम रहता है बाई रिवर्सल के लिए और एच थ्री का काम रहता है सेल रिवर्सल के लिए। मतलब कि अगर मार्केट में सी पी आर और एल थ्री दोनों साथ में है तो आप स्ट्रांगली बाई कर सकते हो और Premium बहुत ही स्ट्रांग बढ़ता हुआ आपको दिखेगा। साथ ही साथ अगर सी पी आर के पास आपका एच थ्री का लेवल है और अगर मार्केट सी पी आर को ब्रेक कर देता है तो आपको ये ब्रेकडाउन का जो ट्रेड मिलेगा बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रेड मिलेगा। इसको आप जितना चाहो उतना देर का होल्ड कर सकते हो।
आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब बात यह आता है कि जब हमारे पास सारा लेवल अब आ चुका है, अब हम लोग रियल मार्केट में जब ट्रेड करने आएंगे तो क्या हम लोग इसी चीज़ को लाइव मार्केट में देख सकते हैं क्या? बिल्कुल देख सकते हैं। चलिए मैं आपको चार्ट में चलकर कंबाइन करके दिखाता हूँ। उससे पहले अगर बता दूं, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के साथ ज्वाइन होना है, आप हमारे साथ ज्वाइन होकर सीख सकते हो, लर्न कर सकते हो मार्केट में, साथ में अर्न भी कर सकते हो। तो अगर आपको जुड़ना होगा आप जुड़ सकते हो हमारे साथ, यहाँ पे लोग प्रॉफिट भी कर रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप ज्वाइन करके यहाँ पे सीपीआर सीख सकते हो, एडवांस प्राइस एक्शन सीख सकते हो, एडवांस सीपीआर सीख सकते हो, साथ में आपको एडवांस सीपीआर का इंडिकेटर मिलेगा, जो नेक्स्ट वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कैसे हम लोग एडवांस सीपीआर यूज़ करते हैं, पूरा डिटेल मैं उसके ऊपर बात करने वाला हूँ। अब चलिए यहाँ पे जब आप आगे हो, अब मुझे काम क्या होगा यहाँ पे, सबसे पहले यहाँ पे मैं आकर सीपीआर को ऑन कर लूँगा। आप ध्यान देना कि यहाँ पे मैं कौन सा सीपीआर यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं वीकली सीपीआर यूज़ कर रहा हूँ। क्यों यूज़ कर रहा हूँ वीकली सीपीआर? क्योंकि मेरा टाइम फ्रेम यहाँ पे वन आवर का है। जब यहाँ पे मैं वीकली सीपीआर लगाता हूँ, ठीक है, वीकली सीपीआर जब यहाँ पे मैं लगाता हूँ, एक सेकेंड, इसको मैं एक बार रिलोड कर लेता हूँ, कुछ नेट का इशू है शायद। यहाँ पे जब चार्ट में वीकली सीपीआर आप लगाओगे तो आपको कुछ लेवल दिखेंगे और वो लेवल पे अगर आप काम करने लगे तो बड़ा टाइम फ्रेम पे आप स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो। बहुत लोग क्वेश्चन होता है ना कि स्विंग ट्रेडिंग का कोई सेटअप दे दो या फिर उस पर कैसे काम करना है, तो यही सेटअप बहुत अच्छा काम करने वाला। आप यहाँ से सीपीआर को ऑन कर दो और नीचे का प्रीवियस डे लो एस वन को आप यहाँ से ऑन कर दो। चलिए आपके पास ऑन हो चुका है, आपके पास चार लेवल यहाँ पे है। अब आप देखो जो जो चीज़ मैं बोला था, या मार्केट में जहाँ पे वीकली सीपीआर बना उसके अंदर ये एल थ्री बना है, ये नीचे का लेवल क्या है, ब्लैक लाइन एल फोर, ये एल थ्री। ऐसा मार्केट में रेंज ब्रेकआउट हुआ है, इतना बड़ा मार्केट का मोमेंटम मिला है। या आप इस मार्केट में कैप्चर कर सकते थे मूव, आपको मैं सामने दिखा देता हूँ, ज़्यादा कुछ दिमाग लगाने का ज़रूरत नहीं है, जो चार्ट पे दिखे वही आपको काम करना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। यहाँ से अगर आप मोमेंटम देखोगे तो कहीं ना कहीं दो हज़ार पॉइंट का आपको मोमेंटम मिला। अब अगर आप बताओ स्विंग ट्रेडिंग करते हो और इससे अच्छा सेटअप आपके लिए क्या हो सकता है, दो हज़ार पॉइंट का मोमेंटम, और जो मैं आपको बताया हूँ उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पे चार्ट में दिखा रहा हूँ। एक सेटअप आपने यहाँ पे देख लिया, वर्क करता हुआ दिख गया। उसके बाद ये आपका लेवल था एच थ्री। क्या मार्केट यहाँ से रिवर्सल लिया? नहीं, मार्केट इसको ब्रेकआउट कर दिया, तो हम लोग यहाँ पे ध्यान नहीं देंगे। एच फोर के ऊपर ब्रेकआउट को हम लोग को ध्यान देना नहीं। अगर एच फोर इसके अंदर आता तब हम लोग इसको स्ट्रांगली समझ सकते थे, बट यहाँ पे नहीं समझना है, ठीक है, इतना समझ गए। अब नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद आप देखो यहाँ पे आपका लेवल क्या है, ये आपका लेवल है एल थ्री, ये आपका लेवल है एल फोर, ये आपका लेवल है एच थ्री, ये लेवल है एच फोर। मतलब कि हम लोग को बाय यहाँ पे नहीं, हम लोग को बाय यहाँ पे बनाना है। और अगर आप यहाँ पे एच फोर के ऊपर बाई बनाते, क्यों मैं एच फोर के ले रहा हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पे ये नज़दीक है हमारा प्रीवियस वीक हाई और आर वन से। तो यहाँ पे अगर आप एंट्री बनाते हो इस मोमेंटम में कितना आपको मिलता, पंद्रह सौ पॉइंट। कितने वीक में, एक वीक में। यहाँ पे वन वीक का चार्ट लगा हुआ है, मतलब वन वीक का सीपीआर लगा हुआ, तो एक वीक में आपको पंद्रह सौ पॉइंट का मोमेंटम मिल, मिल, देखने को मिलता है। और, और भी मैं आपको बैक टेस्ट करके यहाँ पे दिखा देता हूँ।
आप परेशान ना होना, मैं आपको हायर टाइम फ्रेम पे भी दिखाऊंगा। ये तो न्यूज़ था, न्यूज़ का तो छोड़ दो, न्यूज़ में तो कोई प्राइस एक्शन काम नहीं करेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो, ये आपका लेवल क्या है, एच फोर। ये आपका लेवल क्या है, ब्लैक लाइन का मैं बात कर रहा हूँ, ये है आपका एच थ्री। एच थ्री कहाँ पे आता है, previous day high R one के नीचे आता है। मतलब कि previous day high R one के जब नीचे आता तो हम लोग यहाँ पे एंट्री कर सकते थे और यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस लगा सकते थे, या फिर आप यहाँ पे एंट्री करते, कहीं भी एंट्री करते आप यहाँ तक प्रॉफिट लेकर मार्केट से निकल सकते थे। स्ट्रॉन्ग पोजीशन बना, आपको बाइंग मिला, दिख गया आपको। फिर से आप देखो मार्केट फॉल करता है, मार्केट नीचे है, ये आपका लेवल कौन सा है, कैमरीला का, camarilla L three. Camarilla L three क्या आपको बोलता है, रिवर्सल लेना है। क्या आप रिवर्सल लिए? नहीं। लेकिन अगर आपको ये सेटअप पहले से पता होता, कितना बड़ा मोमेंटम कैप्चर करते आप, बारह सौ पॉइंट का। एक वीक में आप सोचो ना कि बारह सौ पॉइंट, पंद्रह सौ पॉइंट, दो हज़ार पॉइंट का मोमेंटम मिल रहा है, और ये सब आपके सामने हो रहा है। ऐसा कुछ नहीं है कि मैं पीडीएफ बना के आपको दे दिया हूँ, कुछ भी आपको समझा दे रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। सब कुछ आपके सामने मैं रैंडम चार्ट पे दिखा रहा हूँ। सेम यहाँ पे देखो, मार्केट ऊपर जाता है, ऊपर का लेवल क्या है कैमरीला का, ये एच थ्री। एच थ्री पे मार्केट रेसिस्टेंस लेता है नीचे की तरफ, ठीक है, इतना स्ट्रॉन्ग, फिर से एच थ्री से रेसिस्टेंस लेता है नीचे की तरफ। इससे अच्छा सेटअप, इससे सिंपल सेटअप और क्या हो सकता है। चार्ट भी आपका क्लीन रहेगा, देखने में भी अच्छा लगेगा और बड़ा मोमेंटम भी कैप्चर कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ देखो नीचे का लेवल है आपका एल फोर। एल फोर का मार्केट में यहाँ पे क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है। ब्रेकडाउन के बाद आप यहाँ पे, यहाँ पे एंटर करते, आप आराम से मार्केट में पैसा छाप सकते थे, जितना चाहते, जितना होल्ड करना चाहते होल्ड कर लेते। सेम कंडीशन आप यहाँ पे देखो, एल फोर ब्रेकआउट हुआ है, हम लोग यहाँ पे एंटर नहीं कर रहे हैं, हम लोग एल फोर और previous day high R one के ऊपर कर रहे हैं या फिर previous day wick R one के ऊपर कर रहे हैं, और ये मोमेंटम आपके सामने आप देख सकते हो, ठीक है। आपने यहाँ पे bank nifty का देख लिया, क्या ये स्टॉक में काम करता है, सबसे बड़ा क्वेश्चन। चलिए यहाँ पे मैं कोई बैंक लगा लेता हूँ, एच डी एफ सी लगा लेता हूँ, ठीक है। एच डी एफ सी में आपको दिखा देता हूँ क्या ये लेवल काम करता है कि नहीं। कोई भी रैंडम चार्ट मैं खोलता हूँ यहाँ से, ठीक है। मैं यहाँ से मार्च में आ चुका हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे मार्केट नीचे आता है एल फोर के नीचे, क्या इसको ब्रेक किया, नहीं ब्रेक किया, यहाँ से हम लोग पुट बाई नहीं किए या फिर हम लोग यहाँ से सेल नहीं किए। जब हम लोग सेल नहीं करते हैं और मार्केट जब ऊपर जाता है तो ये आपका लेवल होता है एल थ्री, और वहीं पे मार्केट सपोर्ट लेता है और इतना बड़ा मोमेंटम आपको देता है। सोच लो H D F C bank में इतना बड़ा मोमेंटम आपको मार्केट दे रहा है सिंपल सा सेटअप से। फिर से मार्केट नीचे आता है, आपके लेवल पे मार्केट सपोर्ट लेता है, मार्केट ऊपर चला जाता है, ठीक है। फिर से आप नीचे देखो, यहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेता है, डब्ल्यू पैटर्न बनाता है, आपको एल थ्री का लेवल ब्रेक करता है और मार्केट ऊपर चला जाता है। यहाँ पे मार्केट एस थ्री को ब्रेक करता है, मार्केट नीचे की तरफ आ जाता है। इससे अच्छा लेवल आपको और क्या मिलने वाला आप समझ सकते हो, सीख सकते हो कैसे मार्केट में काम करता है। अब मैं आपको फाइव मिनट पे दिखाता हूँ क्या ये डेली सीपीआर में काम करता है भी या फिर नहीं करता है। अब जब मैं यहाँ पे फाइव मिनट में डेली सीपीआर के साथ इसको कंबाइन कर रहा हूँ तो आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कैसे ये काम करेगा। हम लोग इधर नहीं देखेंगे, जो जो काफ़ी दूर होगा उसको हम लोग नहीं देखेंगे, ठीक है। काफ़ी दूर होगा उसको हम लोग नहीं देखेंगे, जो सामने रहेगा उसको देखेंगे। यहाँ पे आप देखो, CPR के अंदर लेवल क्या है, एल थ्री। ये मार्केट में सपोर्ट मिला, आप यहाँ बाई करो या फिर यहाँ पे बाई करो, जहाँ पे आपका स्टॉप लॉस छोटा बनता है। टारगेट जितना देर मन करे रुकते रहो, जितना आपका होल्डिंग पावर है। क्या हम लोग इस लाइन को लेंगे? बिल्कुल नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि ये CPR से काफ़ी ऊपर है और यहाँ भी CPR से काफ़ी ऊपर है, इसलिए हम लोग ये दोनों लाइन को नहीं लेंगे। इधर आते हैं, क्या हम लोग यहाँ पे लेंगे? यहाँ पे नहीं लेंगे, ये लाइन काफ़ी ऊपर है, ठीक है। फिर इधर आते हैं, क्या हम लोग यहाँ पे लेंगे? बिल्कुल, इस लाइन को हम लोग ले सकते हैं। ये लाइन आपका क्या है, आप देखो, ये है आपका एल फोर कैमरी, और CPR के अंदर camarilla है आपका एल थ्री, और camarilla एल थ्री के बाद मार्केट सपोर्ट लेता है तो ऊपर की तरफ ट्रेंड करता है। इसको भी आप होल्ड करना चाहते तो होल्ड कर सकते थे। यहाँ पे आप देखो ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे मिला, हमारा लेवल कहाँ था, यहाँ पे था। अगर ये एच फोर यहाँ पे होता तो हम लोग और इसको लेते नहीं, लेकिन हम लोग इस सेटअप को इसमें नहीं पकड़ते, ये हमसे कहीं ना कहीं ये ट्रेड मिस हो जाता है, ठीक है। अब देखते हैं, यहाँ से मार्केट ऊपर गया, CPR के पास मार्केट सपोर्ट लिया, ये ट्रेंड हम लोग पकड़े, यहाँ पे प्रॉफिट किए। अब मैं जब आपको एच डी एफ सी दिखा दिया हूँ, bank nifty दिखा दिया, तो कुछ nifty भी दिखा देता हूँ कि nifty में भी एक काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। फिर से मैं चार्ट को रिटेस्ट कर देता हूँ। रीसेट करने के बाद फिर से मैं कोई रैंडम चार्ट पे चलता हूँ। चलिए इधर से देखना शुरू करते हैं। यहाँ पे देखो, क्या हम लोग इस लेवल को लेंगे? एच फोर लेवल को बिल्कुल लेंगे, क्योंकि ये नैरो है, साथ में इतना बड़ा मोमेंटम, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं ये लेवल का, क्या हम लोग यहाँ पे एच थ्री लेवल लेंगे? बिल्कुल लेंगे एच थ्री लेवल, और नीचे के लिए सेल हुआ क्योंकि ये कहीं ना कहीं CPR के सामने है। CPR से काफ़ी दूर होगा, जैसे ये CPR से काफ़ी दूर है, ये काफ़ी दूर, तो ये सब लेवल को हम लोग इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। कॉम्बिनेशन कर रहे हैं, मतलब कॉम्बिनेशन का थ्योरी वहाँ पे लगना चाहिए। यहाँ पे देखो इसके पास लेवल कौन सा है, एच फोर। हम लोग यहाँ पे ब्रेकआउट ट्रेड करेंगे, इसको हम लोग रिवर्सल ट्रेड में एंट्री नहीं करेंगे। यहाँ पे देखो सेम जगह पे मार्केट में ब्रेकआउट ट्रेड आया, ब्रेकआउट ट्रेड आने के बाद मार्केट कैसा ऊपर की तरफ मोमेंटम किया। हर जगह आपको कुछ ऐसा मार्केट देखने मिलेगा। देखिए इससे प्यारा सेटअप और क्या हो सकता है सर। मार्केट आपके जो लेवल है वहाँ पे एक बुलिश कैंडल बनाता है, आपको मन है तो फाइव मिनट में एनालिसिस करो और वन मिनट में एंट्री कर लो, और आप देखो क्या ही मार्केट का मोमेंटम मिला, मज़ा ही आ जाएगा अगर आप ट्रेड कर लिए तो। तो ये वीडियो था, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो था, आप लोगों को बहुत इन्फॉर्मेशन इसमें मिला होगा। तो प्लीज़ मैं जितना वीडियो बना रहा हूँ आप लोग को काम बस एक ही रहेगा, लाइक करें, कमेंट करें वीडियो में, और अगर वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.